Hi I am Aryan. आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा आज का टॉपिक है टेंस। टेंस में हम लोगों ने प्रेजेंट टेंस कंप्लीट कर लिया है। अब हम शुरू करने जा रहे हैं past tense. Past tense का मतलब होता है भूतकाल, जो काम हो गया है। past tense के चार रूप है। Number one past indefinite tense, number two past continuous tense, number three past perfect tense, number four past perfect continuous tense. तो आज का हमारा टॉपिक है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, जिसकी पहचान है सेंटेंस के लास्ट में आ, ई, ए या फिर ता, था, ते, थे, ती, थे, आए, उसे हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहते हैं। जैसे मैं गया, गया में आ आ रहा है, वह खाया, उसमें भी आ आ रहा है, वह पढ़ता था, इसमें ता था आ रहा है। मतलब जो काम पास्ट में, भूतकाल में किसी समय समाप्त हो गया, उसे ही हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहते हैं। आइए दोस्तों, इससे रिलेटेड कोई सेंटेंस बना लेते हैं। इसकी फॉर्मूला क्या है देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट क्या होता है? आई, यू, वी, दे, ये सभी सब्जेक्ट है। मतलब जो सेंटेंस का पहला वर्ड होता है वही सब्जेक्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। फॉर्मूला में सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद verb2 लिखना है और उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना है। सबसे छोटा फॉर्मूला है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का। आइए एक बार और देख लेते हैं verb one, verb two, verb three क्या है। जैसे जाना, जाना का इंग्लिश होता है गो, गो यहाँ वर्ब वन है। उसके बाद verb2 क्या है, गो का verb2 होगा वेंट और वर्ब थ्री होगा गोन, यानी गो वेंट गोन, वर्ब का तीनों रूप होता है। जैसे कम, कम मतलब होता है आना, verb2 होगा केम और वर्ब थ्री होगा कम। तो हम लोग को verb2 यहाँ लिखना है। अगर मेरा सेंटेंस है मैं गया, सेंटेंस ले लिए एक, मैं गया। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट मैं का आई हुआ, उसके बाद verb2 लिखना है। वर्ब क्या है, जाना, जाना का इंग्लिश क्या होगा, गो। यहाँ गो नहीं लिख के हम लोग क्या लिखेंगे, वेंट लिखेंगे। I went, मेरा सेंटेंस बन गया, मैं गया का I went, went यहाँ verb2 है। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, वह आया, ठीक है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट वह का ही हुआ, उसके बाद verb2 लिखना है। यहाँ पर क्या है, आया, आना का इंग्लिश होता है कम, कम का verb2 क्या होगा, कैम, और वर्ब थ्री कम। यहाँ verb2 लिखना है तो यहाँ verb2 लिख दिए कैम, और मेरा सेंटेंस बन गया वह आया, ही कैम। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, सीता गई। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट यहाँ क्या है, सीता, यानी नाम का नाम ही लिखाता है, सीता लिख दिए। उसके बाद क्या है फॉर्मूला में verb2, यहाँ पर वर्ब क्या है, जाना, जाना का इंग्लिश क्या होता है, गो।
verb two went और verb three gone. Go went gone, यहाँ पर क्या लिखाएगा? वेंट। सीता वेंट, मेरा सेंटेंस बन गया सीता गई, सीता वेंट। मैंने खाया, मैंने का इंग्लिश लिखेंगे जो कि सब्जेक्ट है, मैंने का आई होगा और खाना का होता है ईट, इसका verb2 होता है एट, यहाँ एट लिख दिए, मेरा सेंटेंस बन गया I ate. मैंने खाया का इंग्लिश बना I ate. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, तुम रोए। यहाँ पर सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट तुम का यू हुआ, उसके बाद verb2 लिखना है। रोना का इंग्लिश होता है वीप, जो कि वर्ब वन है, वेप्ट जो कि verb2 है और वेप्ट वर्ब थ्री। यहाँ क्या लिखना है? verb2, क्या लिखाएगा? वेप्ट लिख दिए। You wept, तुम रोए का सेंटेंस बन गया you wept. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, हमने फल खाया। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट हमने का वी हुआ, उसके बाद verb2 लिखना है, या खाना है, खाना का इंग्लिश होता है ईट, verb2 होता है एट और वर्ब थ्री होता है ईटन। यहाँ पर verb2 लिखाएगा तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? एट लिख दिए, we ate. उसके बाद क्या लिखना है? जो सेंटेंस बच गया we ate, उसके बाद बच गया है आपका फल, फल का इंग्लिश क्या होगा? फ्रूट्स। मेरा सेंटेंस बन गया we ate fruits. हमने फल खाया का इंग्लिश बन गया we ate fruits. तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही इजी ट्रिक है। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है और उसके बाद verb2 लिखना है और सेंटेंस आपका इजीली बन जाएगा। जैसे मैं गया I went, तुम रोए you wept, वह आया ही केम, उसने गाली दी ही एब्यूज्ड, तुम लिखे you wrote, मैंने देखा I saw, मैं सोया I slept. तो हम लोगों ने कुछ भी नहीं किया, सब्जेक्ट लिखा, उसके बाद verb2 लिखा। अभी तक हम लोगों ने पास्ट इंडेफिनिट टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस बनाए नॉर्मल वाला। अब हम बनाने जा रहे हैं निगेटिव सेंटेंस, नहीं वाला सेंटेंस। तो आइए दोस्तों नहीं वाला सेंटेंस बना लेते हैं। इसका फॉर्मूला है, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद did not लगाना है। हाँ, यहाँ पर did not लगेगा नहीं में, सिर्फ नॉट नहीं लगेगा। उसके बाद वर्ब वन लगाना है, verb2 नहीं लगाना है। नॉर्मल सेंटेंस में verb2 और नहीं वाला सेंटेंस में वर्ब वन आ जाएगा। सबसे पहले फॉर्मूला हम सब्जेक्ट, उसके बाद did not, उसके बाद वर्ब वन और उसके बाद बाकी सेंटेंस या ऑब्जेक्ट। ये रहा फॉर्मूला। इसका पहचान वही है, इसमें नहीं लगा रहेगा, नहीं आ, नहीं ई, नहीं ए सेंटेंस के लास्ट में हो, या फिर नहीं ता थे, नहीं ते थे, नहीं ती थे रहे। तो आइए दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस भी बना लेते हैं, नहीं वाला। जैसे मेरा सेंटेंस था मैं गया, इसको हम लोगों ने बनाया था मैं सब्जेक्ट का आई लिखा, उसके बाद verb2 लिखा, जाना का गो होता है verb2 went, I went. अब मेरा सेंटेंस है मैं नहीं गया, निगेटिव वाला क्या सेंटेंस है, मैं नहीं गया। इसको कैसे बनाएंगे? सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट मैं का आई होगा, उसके बाद क्या लगाना है, did not लगाना है। नहीं में कुछ नहीं, did not सबके साथ लगेगा, सभी सब्जेक्ट के साथ। तो आई लिखे, उसके बाद did not लगा दिए, उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब वन लिखना है। वर्ब वन तो सबको याद रहता है। जाना का इंग्लिश क्या होता है, गो, गो लिख दिए जो कि वर्ब वन है। I did not go मेरा सेंटेंस बन गया, मैं नहीं गया का मेरा सेंटेंस बना I did not go. बस आपको ये याद रखना है, अफर्मेटिव सेंटेंस यानी नॉर्मल सेंटेंस में सब्जेक्ट और verb2 लगता है, जैसे मैं गया का I went, और नहीं वाले सेंटेंस में निगेटिव सेंटेंस में did not और वर्ब वन लगता है, जैसे मैं नहीं गया I did not go. मैं गया का I went और मैं नहीं गया का I did not go. यहाँ पर नहीं वाला में वेंट नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा, वर्ब वन हो जाएगा, I did not go. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, हमने फल खाए, इसका सेंटेंस बना था we ate fruits. अब मेरा सेंटेंस है निगेटिव वाला, हमने फल नहीं खाए। इसको कैसे बनाएंगे? सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट हमने का वी हुआ, उसके बाद did not लगाना है, did not लिख दिया, we did not. उसके बाद खाना का इंग्लिश होता है ईट, यहाँ वर्ब वन ही रहेगा, ईट लिख दिया, और फ्रूट का फल का फ्रूट्स होता है, फ्रूट्स लिख दिया। मेरा सेंटेंस बन गया हमने फल नहीं खाए, तो इसका सेंटेंस बना we did not eat fruits. एक और सेंटेंस बना लेते हैं, राम नहीं आया। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट नाम का नाम ही लिखाता है, राम लिख दिए। उसके बाद क्या लगाना है फॉर्मूला में, did not, did not लिख दिए। उसके बाद आना का क्या होता है, कम। तो मेरा सेंटेंस बन गया राम नहीं आया, इसका सेंटेंस बना राम did not come. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, उन्होंने कोशिश नहीं की। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट उन्होंने का दे हुआ, उसके बाद did not लगाना है, लगा दिए did not. उसके बाद वर्ब लिखना है वन, वर्ब वन क्या है यहाँ, कोशिश, कोशिश का इंग्लिश होता है ट्राई। मेरा सेंटेंस बन गया they did not try, उन्होंने कोशिश नहीं की। एक और सेंटेंस ले लेते हैं, वह स्कूल नहीं गया। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट वह का ही हुआ, उसके बाद did not लगाना है, लगा दिए did not. उसके बाद वर्ब वन लिखना है, यहाँ क्या है जाना, जाना का इंग्लिश क्या होता है go, he did not go. उसके बाद जो बचा सेंटेंस क्या बच गया, school, he did not go to school. मेरा सेंटेंस बन गया वह स्कूल नहीं गया।
और अगर मेरा सेंटेंस हो वह स्कूल नहीं गई, तो इसको कैसे बनाएंगे? कुछ नहीं करना है, अगर गई से पता चल रहा है किसी लड़की के लिए बोला जा रहा है तो यहाँ पर ही के जगह पर सी लगा देंगे, she did not go to school. तो कुछ और सेंटेंस निगेटिव वाला देख लेते हैं। हम नदी में नहीं नहाए, इसे इंग्लिश में बनाएंगे we did not bath in the river. Number two, हम क्रिकेट नहीं खेले, we did not play cricket. Number three, उसने मुझे गाली नहीं दी, she did not abuse me. Number four, हम नहीं गए, we did not go. Number five, वह नहीं पढ़ा, he did not read. Number six, तुम नहीं सोए, you did not sleep. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा पास्ट इंडेफिनिट टेंस का अफर्मेटिव सेंटेंस, मैं गया I went, negative sentence मैं नहीं गया I did not go. अब नेक्स्ट वाले वीडियो में हम लोग सीखेंगे पार्ट टू में क्या वाले सेंटेंस, क्या नहीं वाले सेंटेंस, कहाँ वाले सेंटेंस यानी इंटरोगेटिव सेंटेंस और डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस। तब तक के लिए बाय। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपके लिए ये रहा होमवर्क, इसे आपको कमेंट में लिख के बताना है। मैंने सुना और एक सेंटेंस मैंने नहीं सुना। तुमने एक पत्र लिखा और तुमने एक पत्र नहीं लिखा। चलिए चारों कमेंट में लिख के बताइए। तब तक के लिए बाय।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नए वीडियोज के।